इस वीडियो में बात करेंगे कैसे हम पता करें कि हमारा जो पर्सनल डाटा है यानी कि प्राइवेट इंफॉर्मेशन है वो कितने कंपनी के पास शेयर किया गया है और किस टाइप का डाटा शेयर किया गया है। क्योंकि कई बार आपने नोटिस किया होगा आपके मोबाइल नंबर पर तरह तरह के थर्ड पार्टी कंपनी की तरफ से कॉल आते हैं, मैसेज आता है, मेल आता है, लिंक सेंड किया जाता है। मीन्स एक एक दिन में हजारों मेल्स आ जाते हैं, कॉल्स आ जाते हैं, बट आप लोग इरिटेट हो जाते हो उन सारे कॉल्स से। बट आप लोग ये नहीं सोचते कि आखिर में ऐसा हो क्यों रहा है। मैं आपको बता दूं, आपका जो पर्सनल डाटा है उन सारे कंपनीज के साथ शेयर किया गया है जिनकी तरफ से आपको कॉल्स आती है, मेल्स आते हैं, मैसेज आते हैं। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर में हम पता कैसे करें कि हमारा जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन है यानी कि डाटा है वो किस किस कंपनी के पास, कितनी कंपनी के पास शेयर किया गया है और किस टाइप का डाटा शेयर किया गया है, ताकि मैं उन सारे डाटा को उस कंपनी के यहाँ से रिमूव कर लूँ, हटा लूँ, ताकि फ्यूचर में मुझे फिर से कॉल्स मैसेज ना आए। तो दोस्त इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप इस काम को आसानी पूर्वक कर सकते हैं, यानी कि आप पता लगा सकते हैं कि आपका जो डाटा है कितने कंपनी के पास, किस किस कंपनी के पास और साथ ही किस टाइप का डाटा शेयर किया गया है, और आप यहीं से घर बैठे अपने मोबाइल फोन से रिमूव भी करवा सकते हैं। सो वीडियो काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर आप इसी तरह का कंटेंट देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले एक पॉइंट क्लियर कर दूं, आपने अपने जीमेल अकाउंट का एक्सेस अगर कभी भी पास्ट में किसी कंपनी के साथ शेयर किया होगा, यानी कि जीमेल अकाउंट का एक्सेस दिया होगा, और अब आप लोग उस वेबसाइट को, उस साइट को यूज नहीं करते हैं, तो ऐसे में अभी भी उस जीमेल अकाउंट का एक्सेस उस थर्ड पार्टी कंपनी के पास है और उस जीमेल अकाउंट पर जो भी आपका डाटा अवेलेबल है अभी भी वह कंपनी देख सकती है, कहीं भी शेयर कर सकती है, सेल कर सकती है। ओके, इस पॉइंट को आप हमेशा ध्यान रखिएगा। तो जब भी आप किसी भी साइट को यूज करें और अगर वहां पर अपना जीमेल अकाउंट लॉग इन कर रहे हैं, तो जब आप उसे यूज करना छोड़ देते हैं तो वहां से जीमेल अकाउंट को लॉग आउट कर दीजिए, ठीक है। लेकिन अभी इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, यहां पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, अपने मोबाइल फोन में कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर क्रोम को ओपन कर लेता हूं। ओके, क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है, जो मैं आपको टाइप करके दिखा रहा हूं सेम वही आप लोग टाइप कीजिएगा, अदरवाइज आप उस वेबसाइट पर जा नहीं पाओगे, ठीक है। काफी काम की वेबसाइट है। तो यहां पर आप सर्च कीजिएगा से माइन ऐप डॉट कॉम, ठीक है। कुछ इस तरीके से टेक्स्ट टाइप कीजिएगा और यहां पर आ चुका है माइन, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए यहां पर मैंने ऑलरेडी अकाउंट बना रखा है, चेक करने के लिए कल मैंने बनाया था, मैं आपको दिखा देता हूं प्रोफाइल। सिंपल इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पर मेरा जीमेल अकाउंट आपको दिख रहा होगा। ओके, तो यहाँ पर मैंने अकाउंट बना लिया था। तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर अपना जीमेल अकाउंट से एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। सिंपल जीमेल अकाउंट डालिएगा, नेक्स्ट कीजिएगा, आपको फर्स्ट नेम लास्ट नेम पूछा जाएगा, आप सारा डिटेल्स डाल दीजिएगा, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, और कंफर्म कर दीजिएगा, आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। ओके, जब आप अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं उसके बाद यहां पर आपको यह बताया जाएगा कि आपका जो डाटा है वो किस किस कंपनी के साथ शेयर किया गया है और कितनी कंपनी के साथ शेयर किया गया है। ठीक है, तो यहां पर देखिए मेरा जो डाटा है ट्वेल्व कंपनीज, जैसा कि देख रहे होंगे आप, बारह companies holding your data were found in your footprint, यानी कि बारह ऐसे कंपनीज हैं जिनके साथ मेरा जो डाटा है वो शेयर किया गया है। अब किस टाइप का डाटा शेयर किया गया है और कितने कंपनी, मतलब बारह तो कंपनी है, लेकिन कौन कौन से ऐसे कंपनी है जिनके साथ हमारा डाटा शेयर किया गया। तो यहाँ पर देखिए सी which companies का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको दिख जाएगा, जैसा कि आप मेरे केस में देख रहे होंगे, जैसे जुपिटर हो गया, एयरड्रॉइड हो गया, विडिक हो गया, ठीक है, बजाज फिनसर्व हो गया, एयरटेल हो गया, जूम हो गया, पेपल हो गया, यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया और माइन हो गया, जिस पर मैं अभी लॉगिन कर चुका हूँ। ओके, तो इन सारे कंपनीज के साथ मेरा जो डाटा है वो शेयर किया गया है। हो सकता है आपके केस में और भी ज्यादा कंपनीज होंगी जिसके साथ आपका डाटा शेयर किया गया होगा। ओके, जैसे कि यहाँ पर मैं पेपल को ले लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैं ये चेक करूंगा कि आखिर में पेपल के साथ मेरा कौन सा डाटा, किस टाइप का डाटा शेयर किया गया है। तो सिंपल आपको करना क्या है, पेपल पर क्लिक करना है या फिर यहाँ पर रिक्लेम का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर ये बताया गया है कि पेपल के साथ आपका किस टाइप का डाटा शेयर किया गया है, जैसे type of data you share, financial और ईमेल एड्रेस। मीन्स इस कंपनी के साथ, इस एप्लीकेशन के साथ मेरा ईमेल एड्रेस और फाइनेंशियल जो ट्रांजैक्शन होंगे उसका डाटा शेयर किया गया है। फाइनेंशियल टाइप के किसी भी प्रकार का ट्रांजैक्शन होगा तो ये देख सकता है कंपनी। ओके, इसी तरीके से अगर आप पेटीएम को चेक करना चाहते हो तो पेटीएम पर क्लिक करके चेक कर सकते हो किस किस टाइप का डाटा हमारा ले रखा है। और भी बहुत कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जो जो कंपनी आपके जीमेल अकाउंट का एक्सेस ले रखी होगी और डाटा ले रखी होगी तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इसके अलावा किस टाइप का डाटा ले रखी है वो भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अब ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि इस कंपनी के पास से मेरा डाटा डिलीट हो जाए ताकि फ्यूचर में इस कंपनी की ओर से मुझे ना तो कोई कॉल आए, ना मैसेज आए, ना मेल आए, ठीक है ना, तो आप आसानी पूर्वक डिलीट कर सकते हैं। सिंपल आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए रिक्लेम का ऑप्शन दिखेगा यहीं पर, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह मेंशन किया गया है इतना यूजर जो है ऑलरेडी रिक्लेम कर चुके हैं। तो जब आप यहां से रिक्लेम पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डाटा है ग्यारह से बारह दिनों के अंदर अंदर, मैक्सिमम पंद्रह डेज तक का टाइम लिया जा सकता है, पंद्रह दिनों के अंदर अंदर इस कंपनी के पास से आपका सारा डाटा डिलीट कर दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा। उसके बाद इस कंपनी की ओर से आपको ना तो कॉल आएंगे ना मैसेज आएगा, क्योंकि आपका जो डाटा है उनके पास रहेगा ही नहीं। ओके, तो इस तरीके से आप ये चेक कर पाएंगे कि आपका डाटा कितनी कंपनी के पास है और किस टाइप का डाटा उन सारी कंपनीज ने ले रखी है। और ये चेक करना बेहद जरूरी है क्योंकि फ्यूचर में अगर आपका डाटा किसी ऐसे कंपनी के पास शेयर किया गया जिसकी वजह से आपका मोबाइल फोन हैक हो गया है, या फिर आपका डाटा जो प्राइवेट डाटा है कौड़ियों के भाव में सेल किया जा रहा है, या फिर आपके ऊपर निगरानी की जा रही है, आप पर नजर रखी जा रही है, तो फ्यूचर में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप यहाँ से रिक्लेम करके फटाफट अपना डाटा रिमूव करवा सकते हैं। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा। सो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अगर आप इसी तरह का कंटेंट देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दीजिए।